ठीक है यार, so we have done FCFS as well as SJF। अब इन दोनों के बीच में थोड़ा सा न्यूमेरिकल कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। और एक बार के लिए अपनी वीडियो जरा मैं हटा दूं, हम्म, ठीक है। तो यार सेम न्यूमेरिकल है, दोनों ही एल्गोरिथम पे अप्लाई करके देखेंगे एंड फिर इनके ऊपर कुछ मेट्रिक कंपैरिजन करके देखेंगे, ठीक है। तो लेट अस बिगिन। सबसे पहले यार FCFS की बात करते हैं। अगर मैं इसकी क्विक रिवीजन दूं तो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, जो प्रोसेस पहले आएगा उसकी पहले सेवा कर दी जाएगी। तो FCFS तो on the basis of arrival work करता है, ठीक है। और SJF अगर मैं बोलूं तो शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट, ये तो भाई शॉर्टर बर्स्ट टाइम, तो ये बर्स्ट टाइम के ऊपर वर्क करता है। बर्स्ट टाइम मींस कितना CPU के ऊपर एग्जीक्यूशन का टाइम उसे चाहिए, ठीक है। तो एक बार के लिए FCFS पे बात करते हैं, FCFS कैसे एग्जीक्यूट होगा सेम क्वेश्चन के ऊपर। तो यार FCFS तो बहुत ही
Thank you for choosing to uh, consume our content on our YouTube channel. But what I want to say is uh, this content can be better consumed if you consume it on nados.io, because programming is a doing activity. So if you, you, you really want to learn it, you have to code the questions. And on Nados, besides videos, we have these questions and we have MCQs, FAQs, hint videos, and a lot more. We, we also have this career tab where, where you can apply to amazing companies. Intuit is hiring via us, City Mall is, Verse Innovation is, HackerEarth is also hiring via us, and uh, the new ones are Country Delight and MobiKwik. So, so to apply to these companies and to consume the content in proper manner, nados.io is the place. And to help you more, we have this community tab where you can ask your doubts, and we hold regular contests in our compete tab. So YouTube is a very passive way of consuming this content. Come and consume this content on nados.io. Thank you.
सिंपल था, जो प्रोसेस पहले आ रहा है उसको पहले एग्जीक्यूट करवा दो। तो जैसे कि अगर मैं बोलूँ टाइम क्वांटम जीरो है एंड प्रोसेस आईडी ये जीरो सबसे पहले आया क्योंकि अराइव जीरो पे कर रहा है, तो पी जीरो सबसे पहले एग्जीक्यूट होगा विद बर्स्ट टाइम टू, तो दो मिली सेकेंड तक लेट सपोज हमारा सीपीयू प्रोसेस्ड रहा, और जो हमारा नया प्रोसेस वन है ना वो एक्चुअली में अराइव कर रहा है यहाँ पे प्रोसेस वन, ठीक है। तो अब हम प्रोसेस वन को टाइम देंगे क्योंकि first come first served two millisecond पे अराइव कर रहा था, तो प्रोसेस वन आएगा और ये पांच मिली सेकेंड तक अपनी एग्जीक्यूशन करता है, तो टू प्लस फाइव इज सेवन। अब जब मेरा सेवन मिली सेकेंड्स तक प्रोसेस जीरो और प्रोसेस वन जब एग्जीक्यूट हो रहा था, तो मीन वाइल कौन कौन से प्रोसेस हमारे अराइव कर गए, प्रोसेस टू भी अराइव कर गया, प्रोसेस थ्री भी अराइव कर गया और प्रोसेस फोर एंड प्रोसेस फाइव, सारे प्रोसेस अराइव कर गए मतलब यहाँ पे।
पर याद रखना पहले एग्जीक्यूशन पहले टाइम किसे मिलेगा, जो सबसे पहले अराइव करेगा। सबसे पहले कौन अराइव कर रहा है हमारा प्रोसेस टू। तो मतलब यहाँ पे अब प्रोसेस टू की बारी कब तक एग्जीक्यूट होता है यार, सिक्स सेकंड्स, मतलब सिक्स मिली सेकंड्स या जो भी तुम्हें ठीक लगे यूनिट ऑफ टाइम तक एग्जीक्यूट हुआ thirteen. Then comes up process three, thirteen thirteen twenty six. Then comes up process four, ये रहा ना प्रोसेस फोर, जो सिर्फ एक मिली सेकेंड में एग्जीक्यूट हो जाएगा, एंड देन प्रोसेस फाइव। तो ये तो एक सिंपल सी एल्गोरिथम रही जिसके अंदर मैंने ज़्यादा मेहनत नहीं करी, जो पहले आया सबसे पहले वही एग्जीक्यूट हुआ। एंड आई थिंक इसमें किसी को कोई इशू नहीं होगा, ठीक है। इन केस अगर थोड़ा सा कमज़ोर रह गया, FCFS में थोड़ा सा डाउट है या कहीं पे भी कोई चीज़ फंस रही है, तो आई वुड रिकमेंड कि यार एक बार के लिए उसकी इंट्रोडक्शन वीडियो देख लो, ताकि आपको एल्गोरिथम्स क्लियर हो एटलीस्ट FCFS और SJF, ठीक है। अगर हम same timeline chart shortest job first में बनाने की कोशिश करेंगे तो शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट एक बात करता है कि जिसका बर्स्ट टाइम छोटा है, मतलब कि जिस प्रोसेस को करने में मेरे को सबसे कम मेहनत लगेगी उसे पहले एग्जीक्यूट करेंगे। ऑलराइट, तो इसके लिए हम पता ही करते हैं, एक ना रेडी बॉक्स सा बना लेते हैं कि कौन कौन से प्रोसेस अभी कम्पीट कर रहे हैं। देखो ना, जब भी शॉर्टर बर्स्ट टाइम की बात आती है ना, बर्स्ट टाइम हमें क्या चाहिए, शॉर्टर। तो जब भी छोटे बर्स्ट टाइम की बात आती है वो तब हमारे लिए इफेक्टिव है जब हमारे पास बहुत सारे प्रोसेसेस हो, ठीक है। जैसे कि अगर मैं इस केस में एग्जांपल लूं तो जीरोथ मिली सेकेंड पर सिर्फ एक ही प्रोसेस अराइव कर रहा है, दैट इज पी जीरो, ठीक है। अब जब वो देखो है ही बंदा अकेला, तो क्या शॉर्टेस्ट, क्या लार्जेस्ट, क्या मिनिमम, क्या मैक्सिमम, हमारे लिए तो जो है सिर्फ वो पी जीरो ही है। ये बाहर निकलता है और इसी को ही एग्जीक्यूट कर देते हैं। कितने टाइम के लिए, ये बोलता है दो सेकंड के लिए मुझे एग्जीक्यूट करो, ठीक है। In the mean while two second तक कौन सा प्रोसेस अराइव कर गया, हमारा प्रोसेस अराइव कर गया अब वन, टू मिली सेकेंड पे। अगेन प्रॉब्लम स्टेटमेंट वही है, जब एक ही बंदा होता है ना तब कंपैरिजन की बात नहीं करते, जब हमारे पास चॉइस ही एक होती है ना तो कंपैरिजन की बात नहीं होती, जब मल्टीपल चॉइसेस होती है तब कंपैरिजन की बात होती है, ठीक है। तो जैसे इसको रिलेट भी कर सकते हो, जब कॉलेज में एडमिशन लेना था और जब हमारे पास अगर है ही एडमिशन एक, तब क्या बात होनी है, घर वालों ने पकड़ के पहुंचा देना है वहां पे, ठीक है। और जब हमारे पास मल्टीपल कॉलेज एडमिशन होते हैं तो फिर हम देखते हैं हाँ यार इसकी placement अच्छी है, इसके टीचर अच्छे हैं, ठीक है, तो फिर वो चीज़ बात अलग हो जाती है, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे प्रोसेस वन अब आया जैसे, तो प्रोसेस वन एग्जीक्यूट होगा क्योंकि वो अकेला ही है फाइव मिली सेकेंड्स तक, ठीक है। अब सेवन मिली सेकेंड तक कौन कौन से प्रोसेस अराइव कर गए, बचे हुए बाकी सारे। अभी हमने देखा था, ये देखो ना प्रोसेस टू भी ये फोर्थ पे अराइव कर रहा है, फाइव पे अराइव कर रहा है, सिक्स पे अराइव कर रहा है, सेवन पे, सभी अराइव कर चुके हैं।
ठीक है, तो मेरे पास अब प्रोसेस टू है, प्रोसेस थ्री है, प्रोसेस थ्री है, प्रोसेस फोर है एंड प्रोसेस फाइव है। ये चार लोग फाइट करेंगे किसके लिए? सीपीयू की अटेंशन के लिए। पर याद रखना ये कौन सी फाइट है, थोड़ी सी अनफेयर फाइट है। एक्चुअली में क्या होता है, जब भी लड़ाई हो रही होती है तो जो सबसे ज्यादा पावरफुल बंदा होता है वो जीतता है। अब शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट क्या बोलता है, जो इनमें से सबसे ज्यादा सीपीयू टाइम, सबसे पहले सीपीयू टाइम उसे मिलेगा जिसका बर्स्ट टाइम छोटा है, जो वीक है, जो सबसे कम टाइम लेगा, दैट इज पी टू। प्रोसेस नहीं, सबसे कम टाइम कौन लेगा इसमें से? प्रोसेस टू तो नहीं लेगा यार, प्रोसेस फोर लेगा सबसे कम टाइम। तो प्रोसेस फोर को बाहर निकालते हैं और इसको एग्जीक्यूशन के लिए भेज देते हैं। ऑलराइट, मैंने बोला ठीक है यार, प्रोसेस फोर, इसको सिर्फ एक मिली सेकेंड का काम था तो पहले इसको निपटा दो, ठीक है। अब नेक्स्ट अप कौन कौन लड़ रहे हैं? P two, P five, P three, P two, P five, P three, इन तीनों में से सबसे छोटा पी फाइव, जो छोटा है वो ज्यादा पावरफुल है, मतलब इसका बर्स्ट टाइम छोटा है, तो पी फाइव, दो मिली सेकेंड का काम था इसे, ये हो गया। अब कौन कौन फाइट करेगा? अब हमारे पास लड़ने के लिए लोग हैं पी टू और पी थ्री, ठीक है। इन दोनों में से जो सबसे छोटा होगा that is P two, burst time छोटा है तो ज्यादा पावरफुल है, तो इसे एग्जीक्यूट करेंगे सिक्स मिली सेकेंड्स तक, दैट इज सिक्सटीन, ठीक है। पी थ्री अब मेरे पास आखिरी बचेगा और उसे ही एग्जीक्यूट करना होगा अब तो, ठीक है। वही अकेला बंदा रह गया तो क्या फायदा क्या नुकसान, हम तो फंस गए उसके साथ, वही करना पड़ेगा ट्वेंटी नाइन, जो कि थर्टीन मिली सेकेंड्स का काम था। अब इसमें तो टोटल कंप्लीशन टाइम अगर हम बात करें, टोटल कंप्लीशन टाइम तो वो तो ऑफकोर्स दोनों का सेम ही रहेगा, क्योंकि टोटल काम तो हमें उतने ही करने थे, डिफरेंस तुम्हें दिखेगा ये जो बीच में, ये जो बीच में ये जो है ना, ये तुम्हें बीच में मेहनत डिफरेंस दिखेगा कि एग्जीक्यूशन का ऑर्डर बदल गया एल्गोरिथम के हिसाब से, ठीक है। अब देखते हैं यार एफ सी एफ एस और एस जे एफ में से कौन विनर है, ठीक है। बाय थ्योरी, बाय थ्योरी तो एस जे एफ विनर होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि एस जे एफ क्या बोलता है कि मैं आपको हमेशा एवरेज वेटिंग टाइम मिनिमम दूंगा, ठीक है। तो एक बार देखते हैं जरा कंप्लीशन टाइम, अगर कंप्लीशन टाइम देखें तो कब तक प्रोसेस पूरा पूरा काम करके निकला। प्रोसेस जीरो तो टू मिली सेकेंड में ही अपना काम करके गायब हो गया था। प्रोसेस वन सेवन मिली सेकेंड्स तक एग्जीक्यूट हुआ, प्रोसेस टू थर्टीन मिली सेकेंड्स तक एग्जीक्यूट हुआ, प्रोसेस आ, नहीं प्रोसेस टू, हाँ प्रोसेस थ्री एग्जीक्यूटेड टिल ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। Process four executed till twenty seven, process five executed till twenty nine, ठीक है। कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दी, कमेंट आ जाएंगे नहीं तो। Seven, thirteen, twenty six, twenty seven, twenty nine, ठीक है।
शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट, यहाँ पे प्रोसेस जीरो तो टू मिली सेकेंड तक ही चलेगा, प्रोसेस वन हमारा चलना चाहिए हम्म seven, process four till eight, process five till ten, process two till sixteen and process three till twenty nine. Process नहीं, कुछ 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 गड़बड़ हो, कुछ गड़बड़ हो गई, एग्जीक्यूशन में गड़बड़ कर दी, सॉरी। पी जीरो टू तक जा रहा है, पी वन सेवन तक जा रहा है, पी फोर एट तक जा रहा है, पी फोर एट मिली सेकेंड्स में खत्म हो जाएगा, पी फाइव टेन पे, पी टू सिक्सटीन पर and P three, P two sixteen पर and P three at twenty nine. Is it correct now? एक बार फटाफट वेरीफाई कर लें। Two seven, P four eight पे, पी फाइव टेन पे, पी टू सिक्सटीन पे, पी थ्री ट्वेंटी नाइन पे। ठीक है, सही लग रहा है देखने में। अब एक बार के लिए टर्न अराउंड टाइम की बात करते हैं। जब टर्न अराउंड टाइम की मैंने डेफिनेशन बताई थी तो turn around time actually means कि कितना टाइम वो सिस्टम में रहा, ठीक है, duration for which the process stayed in the in the in the CPU execution, कितना वो टाइम सिस्टम में रहा, सिस्टम सीपीयू एग्जीक्यूशन नहीं, कितना टाइम सिस्टम में रहा, yes, duration for which a process stays in the system. तो वो कैसे निकलता है? टर्न अराउंड टाइम का फॉर्मूला बहुत सिंपल होता है, कंप्लीशन टाइम कब कंप्लीट हुआ माइनस में वो सिस्टम में अराइव कब किया था, अराइवल टाइम, ठीक है। तो two minus zero two, colour वही रख लेते हैं red, two minus zero two, seven minus two five, thirteen minus four nine, ठीक है, twenty six minus five twenty one, twenty seven minus six twenty one, twenty nine minus seven twenty two. कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दी? एक बार just quick verification. Two minus zero two, seven minus two five, thirteen minus four nine, twenty six minus five twenty one, twenty one, twenty nine minus seven is twenty two. Perfect, ठीक है। इसका भी टर्न अराउंड टाइम निकाल लेते हैं। फॉर्मूला सेम रहता है, देखो एल्गोरिथम डिफरेंट है, फॉर्मूला सेम रहेगा। Completion time minus arrival time is two five, sixteen minus four is eleven, नहीं ट्वेल्व यार, हम्म, और सिक्सटीन ठीक लिखा है ना, सिक्सटीन ठीक लिखा है, हाँ। Twenty nine minus five is twenty four, eight minus six is two, ten minus seven is three.
ठीक है, अब वेटिंग टाइम देखो, जब भी हमारा जो प्रोसेस होता है, जो उसका एक्चुअली में देखो टर्न अराउंड टाइम होता है ना, ये पता है किसके बराबर होता है, वेटिंग टाइम प्लस कितना टाइम उसने सीपीयू में एग्जीक्यूशन करा, दैट इज बर्स्ट टाइम। ठीक है, तो इस फॉर्मूले के हिसाब से तुम खुद ही जज कर पाओगे अब कि वेटिंग टाइम निकालना है तो turn around time minus burst time. ठीक है, वेरिफिकेशन करते हैं तो turn around time is two, burst time is two, तो two minus two zero, five minus five zero, nine minus six three, twenty one minus thirteen is eight, बहुत बढ़िया। Twenty one minus one is twenty, twenty two minus two is twenty. ठीक है, हम्म, अब आगे देखते हैं यहाँ पर waiting time two minus turn around time minus burst time, तो two minus two zero, five minus five zero, twelve minus six six, twenty four minus thirteen is eleven, two minus one is one, three minus two is also one, zero zero, twelve minus six, twenty four minus thirteen, two minus one and three minus two one. ठीक है, एक बार के लिए वेरीफाई भी कर लेते हैं कि जैसे प्रोसेस फाइव को हमें ट्वेंटी सेकेंड्स वेट करना पड़ा, अम, आया कब था, सेवन पे, ठीक है, और इसकी एग्जीक्यूशन कब स्टार्ट हुई, ट्वेंटी सेवन पे, तो हाँ ट्वेंटी सेकेंड्स वेट करना पड़ा, बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, अब अगर हम एवरेज वेटिंग टाइम की बात करें, एक बार एवरेज टर्न अराउंड टाइम निकालते हैं, फिर एवरेज वेटिंग टाइम निकालते हैं, तो turn around time average will be two plus five, कितना हो जाएगा, हाँ एक बार देख लेते हैं, two plus five plus nine plus twenty one plus twenty one plus twenty two, ठीक है, and total processes are six. ठीक है, तो that comes out to be I think, अगर मैं इसे ऐड करें दो मिनट को, थर्टी ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, तो एटी कुछ आएगा, eighty divided by six is thirteen point three three, तो इसको कंक्लूजन को इससे लिख लेते हैं। ठीक है, फॉर ईच प्रोसेस इतना एवरेज टर्न अराउंड टाइम निकल रहा है। वेटिंग टाइम की बात करें तो एवरेज तो सिंपल ही है। ठीक है, तो zero plus zero plus three plus eight plus twenty plus twenty, ठीक है, three plus eight plus twenty plus twenty, और प्रोसेसेस आर अगेन हमारे पास क्या है, सिक्स, तो that will come out to be eight point five. All right, अब आगे बात करते हैं शॉर्टेस्ट जॉब फर्स्ट में, तो that will be two plus five plus turn around time twelve plus twenty four plus two plus three, तो two plus five seven seven twelve nineteen nineteen फिर twenty four twenty four two and three, ठीक है। तो टोटल हो गया forty eight, forty eight divided by six becomes eight, eight इसका एवरेज टर्न अराउंड टाइम। ये सारे एवरेजेस निकल रहे हैं, ठीक है, तो टोटल मत समझ लेना, बाद में बोलोगे कैलकुलेशन मिस्टेक है, ठीक है। और waiting time six plus eleven seventeen plus one plus one, तो कितना हो गया नाइनटीन, ठीक है। नाइनटीन डिवाइडेड बाय सिक्स, तो ये तो कुछ सिक्स कुछ थ्री बैठा कुछ, नाइनटीन डिवाइडेड बाय थ्री तो थ्री सिक्स एटीन, तो सिक्स पॉइंट थ्री थ्री थ्री, ठीक है, ठीक है। तो अगर हम अब अगर आप ध्यान से देखो, ठीक है, तो जो हमारे पास बेटर कौन है, बिल्कुल क्लियर विनर दिख रहा है यहाँ पे हमें, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ी गलती हो गई, सॉरी, नाइनटीन डिवाइडेड बाई थ्री क्यों करेंगे, सिक्स करेंगे ना, यहाँ मिस्टेक है भाई। Nineteen divided by six becomes three point one, फिर आगे आगे चलता रहेगा, ठीक है। तो बेटर कौन है हमारे पास, SJF, ठीक है। Shortest job first by theory भी बेटर है FCFS से, ठीक है। तो हाँ, ये चीज श्योर है कि पर्टिकुलरली अगर आप कुछ एग्जांपल ऐसे देखोगे तो ऐसे एग्जांपल्स क्रिएट करे जा सकते हैं जिसमें FCFS ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा हो, क्योंकि SJF के अंदर भी तो कॉन्वॉय इफेक्ट हो ही सकता है, ठीक है, और FCFS के अंदर भी होगा। तो I think SJF is the clear winner over here, ठीक है। इसका बाय थ्योरी भी, by theory as well as by practical SJF का एवरेज वेटिंग टाइम काफी बेटर है एज कंपेयर टू FCFS, ठीक है। I hope the calculation part is clear to you. FCFS in FCFS as well as SJF, और दोनों के बीच में comparison on the basis of average, ठीक है। So this is for the video and let us meet in the next concept.